जिसे जनाब इंद्याज एमन्त करीमी साहब है जनाब रिजेश महरुसरा साहब और हमारे वजीर अखलियती हुमूर अपिर खपूर साहब और दीगर रहे माँं की सरफ़स्ती में तर्दीग दिया है इसमें अभी आपको जनाब इताहिब परास के शुना है इसमें आपको देली उर्दू अकेडमी के सिक्रेटरी और आपके महबूब शायर जनाब माजित दिखरोंदी की सुना है अभी मेरी पेरिस में जनाब जोहर कानूरी मौतरमा शबीना अधीब जनाब सुल्टान अक्तर जनाब आलब पुर्शीद मौतरमा नुजा तंजुम और गोमी एक्षेटी की रोशन पिसाथ पंडित आनल मौहन सुल्शी की उर्जार नहीं और पिहार की आपनों जनाब मौतरमा डाक्टर नुजा तंजुम के नुजा तंजुम साहिबा रखनों के तश्रीद आई है और कमार यह है कि उन्होंने संस्केट में पिएश्टी किया हिंदी की वो फुरुपैसर नहीं लेकिन शाइरी उर्टों में तश्रीद आप इस सब्वार्शीजे उर्टा आप और मैं उसे बुदारीश करता हूं के तश्रीद आए और अपने कलाम से नौज आए मौतरमा डाक्टर मुजा तर्मा डाक्टर आप आखें बंद करके सुनेंगे तो आपको ज्यादा समझ में आएगी मैं शायरी सुनाने आई हूं और इंशालला आपके भर पूर खिद्मत करके जाओंगे बहुत बहुत शुक्रिया बहुत खुबसुरत मुशारा चल रहा है एक बार मैं मुबारकबाद देती हूं जो भी मुंतद्रिमकार है इस मुशारी के दिली मुबारकबाद मेरी तरफ से और हमारी डाइस इस वक्त ही महतरम जो भी शौराय कराम है उन सब का में दिल से तर्वाल करते हूए और सत्रे महतरम से इजादत चाहते हूए सबसे पहले चंशे हाधिर करते हूए समाद कीजिए अर्ज क्या है नकोई इसका न like किसी की यही हाकिकत है जिन्दगी की न कोई इसका न ये किसी की यही हकीकत है दिन्नेगी की दुश्मनी से तो तुम्हें कुछ नहीं मिलने वाला दुश्मनी से तो तुम्हें कुछ नहीं मिलने वाला दोस्ती कर लो अगर मुझको बिटाना चाहो एक पता समात करें मुहबबत से वतन की हम कहां इंकार करते हैं मुहबबत से वतन की हम कहां इंकार करते हैं मुहबबत से वतन की हम कहां इंकार करते हैं वतन की दोस्त हैं इस मुल्क से हम प्यार करते हैं हम इंसा हैं न तौलो हम को मज़भ के तराजों में जो दुश्मन अमन के हैं हम उन्हीं बेवार करते हैं बहुत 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 शुक्रिया जी हाँ बेविकल मैंतर अनुब ही आ रही हूँ समाद कीजिए जांक दी आप नहीं जोर से नहीं ने ने मुनको शायद इस बात का अंदाजा नहीं कि उनकी आवाद इस माइक से भी ज़्यादा तेज असर रख रही है आपकी महबतें बहुत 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 शुक्रिया नफरत को बहुत भाग जाएगी, मिट जाएगी, ना मुनिशान तक हो जाएगी और यावमों की सबकी महबतें हैं जो हम सब इतने कुछ से सफ़र करके आ जाते हैं समाद कीजिए, हादिर करते हैं मैं हाद साथ को अकसर जोड़ देती हूँ हवा की रुख को तेरी सुन्त मोड़ देती हूँ हवा की रुख को तेरी सुन्त मोड़ देती हूँ तेरी करीमी पे नाजा हूँ मैं हमेशा से मैं खुद को तेरे भरो से पे छोड़ देती हूँ मैं खुद को तेरे भरो से पे छोड़ देती हूँ इतना का और समाद करें जखमों को मेरे हसने की आदत नहीं रही अब जिन्दगी से कोई शिकायत नहीं रही जखमों को मेरे हसने की आदत नहीं रही अब जिन्दगी से कोई शिकायत नहीं रही इतने फरे बुखाये मुहाबत की रह में इतने फरे बुखाये मुहाबत की रह में मुहाबत की रह में मुहाबत की रह में अब मुझे को हम सफर की जरूरत नहीं रही मुझे को बिन सफर की जरूरत नहीं रही बहुत बहुत शुक्रिया एक अता और हादिर करती हो मुझे रह मुझे रह में सुनिएगा मुस्कुराने को मेरे प्यार बना देता है वो हर इक बात को अखबार बना देता है मुस्कुराने को मेरे प्यार बना देता है वो हर इक बात को अखबार बना देता है लंस में उसके मुझा दू हगीक लंहे में लंस में उसके मुझा दू हगीक लंहे में मेरे इंकार को इकरार बना देता है मेरे इंकार को इकरार बना देता है अबना देता है और उनकी अच्छी सेहर के लिए दौाइं कीजिए और उनकी जिन्दे की अपना पाक सेहर जिसाथ खुब लंबी करें आमेन सुमा आमेन और अब मैं एक नुकमा गजल आज तक के दिजिए रखती हूँ रसमे वफानी भाना तो गैरत की बात है गैरत की बात है वो मुझे को भूल जाएं ये हैरत की बात है सब मुझे को चाहते हैं ये शोरत की बात है सब मुझे को चाहते हैं ये शोरत की बात है मैं उसको चाहती हूँ ये खिसमत की बात है मैं उसको चाहती हूँ ये खिसमत की बात है इजहार इश्ग कर ही दिया मुझे से आपने इजहार इश्ग कर ही दिया मुझे से आपने इजहार इश्ग कर ही दिया मुझे से आपने मुझे से आपने ये भी जनाब आप की हिम्मत की बात है तारीफ कर रहे हैं सभी आज कल मेरी तारीफ कर रहे हैं सभी आज कल मेरी तारीफ कर रहे हैं सभी आज कल मेरी इसमें कोई जरूर सियास की बात है और एक होती सचा शेर समाती जें रखता है उनही आद किसी को कोई कहां रखता है उनही आद किसी को कोई कहां रखता है उनही आद किसी को कोई कहां ये तो बस अपनी अपनी जरूरत की बात है वो जिसको चाहे अपने करम से नवाज दे वो जिसको चाहे अपने करम से नवाज दे वो जिसको चाहे अपने करम से नवाज दे ये तो खुदा की बंद से मिस्बत की बात है और अगजल का अब मक्ता हाथिर है सौदा किसी से मैंने अनाका नहीं किया सौदा किसी से मैंने अनाका नहीं किया अनाका नहीं किया नुजहत ये मेरे वासित इज़त की बात है नुजहत ये मेरे वासित इज़त की बात है बहुत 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 शुक्रिया बहुत ये अच्छे सामें ले मेरा दिल चाहरा है अगर इजाज़त हो तो एक गजल मैं और हादिर करूँ एक बार आप मुझे इस पार का यकीन दिनाएं की बेशक्त आप तुमसे महबत करते हैं और हमें सुनना चाहते हैं मैं गजल और आपके फितनत में हादिर करती हूं समान कीजिये ये बिल्कुल ताज़ा गजल है अभी सिर्फ मैंने कुवेर में पढ़ी है और कहीं नहीं और आपके बीच हादिर कर रही हैं सुनें गजल बस ये खाहिश है वो पाबंदे वफा हो जाएं बस ये खाहिश है वो पाबंदे वफा हो जाएं फिर तो हम सारे जमाने से जुदा हो जाएं पिर तो हम सारे जमाने से जुदा हो जाएं राह उल्फत में गुजरना है बहर हाल मुझे राहे उल्फत में गुजरना है बहर हाल मुझे राहे उल्फत में गुजरना है बहर हाल मुझे वो अगर होते हैं मुझे से तो खफा हो जाएं लोग आपस में मुहाबत से अगर रहने लगें लोग कहते हैं ये नेता और राजीती के लोग होते हैं ये आपस में लड़ाते हैं हिंदू, मुसलिम, सिक, हिसाई आपस में तफ़ा का पैदा करने हैं अगर हम डिटर्मिन हो जाएं अपनी जहां कि हम नहीं लड़ेंगे तो क्या मजान है किसी की लड़ाते कोई जब हम इस बात को अच्छी तरह समझ चुके हैं कि हमें लड़ाया जाता है तो हमें अकल आ जानी चाहिए कि हमें तैं कर लेना चाहिए इस बात का हमें अच्छी तरह से पका इरादा कर लेना चाहिए कि हमें आपस में चाहे कोई कुछ भी कहे मज़भ के नाम पे हमें तैश में नहीं लड़ना है, तो नहीं लड़ना है, तब हमारी कोव्यक जैथि कायम होगी और हम तब सच्चे हिदुस्तानी खेलाएंगे और तब हम सच्चे इंसान बनेंगे जब हम आपस में लड़ना चाहतेंगे अगला शेर आप सब के नज़र करते हूं समान कीजिएगा लोग आपस में मुहाबत से अगर रहने लगे लोग आपस में मुहाबत से अगर रहने लगे लूपे छोके भी याँ बादे सबा हो जाएं लूपे छोके भी याँ बादे सबा हो जाएं ऐसे बंदे भी है अलाह की इस दुनिया में जो इसी धुनने लगे है कि खुदा हो जाए जो इसी धुनने लगे है कि खुदा हो जाए जिन्दगी से न रहे फिर कोई शिक्वा नुजहत जिन्दगी से न रहे फिर कोई शिक्वा नुजहत जिन्दगी से न रहे फिर कोई शिक्वा नुजहत शर्त इतनी है कि राजीबा रजा हो जाए शर्त इतनी है कि राजीबा रजा हो जाए शर्त इतनी है कि बहुत शिक्रिया शर्त इतनी है शर्त इतनी हमारे मुशारिये को अता की और दोस्तों ये क्या संजीदा महौर बनाया है उजद की उदल में तुम अचाता की कि उस संजीदा और मावखार शाहर को दावत एक अलाम दूनी जिसने पटना का नाम उर्दू के आलमी नक्षे पे दर्च कराया और मैं इस बाती भी अर्सक्रत हूं कि हमें सुधे हुए तालाप में बैठे हुए हमस जो तालुक को निवाते हुए मर जाते हैं ये मुख्बत की कहानी नहीं मरती लेकिन जो किर्दार आज़ाते हुए मर जाते हैं ये मुशायरा मुख्बत की कहानी करती दे रहा है और मैं चाहता हूँ कि इस मुख्बत की कहानी में एक बहुत ही तुशूरत बरत वो शायर दूरे इसका मैंने सिक्र किया और जिनका नाम है जनाब आनम पुर्शी है। कई किताबे उन्होंने लिखी, मुशायरों में भी बहुत मखूर है। और उर्टू के तमाम मेहारी रसाइल में उनका कराम बहुत शौक से चाया हुता है। और आपको इसलिए कि मैं अपनी जिम्दानिया दिलाता हूँ कि ये आपके शाया है। आपकी आवाज में आपके उपके हैं। चनाब आनम पुर्शी है। बहुत बहुत शुक्रिया मुशार उस्माई साथ। इस से कब्र के मैं घजर की तरफ आओं। मैं भी चाहता हूँ किसी संजीदा माहूर में थोड़ी संजीदी अगर बढ़ा हूँ। तो चन्द कटाथ हाजिए हैं। देखें पहले कटाथ के गलत ये बात है। रोशन कहीं दमाग नहीं। के गलत ये बात है। रोशन कहीं दमाग नहीं। जहां अन्धेरा बहुत है वहीं चराग नहीं गलत ये बात है लोशन कहीं चराग नहीं जहां अन्धेरा बहुत है वहीं चराग नहीं और जरूर धोट है तक्सीम के तरीखे में कहीं चराग बहुत हैं कहीं चराग नहीं गलत ये बात है दोशन कहीं चराग नहीं जहां अन्धेरा बहुत है वहीं चराग नहीं और जरूर खोट है तक्सीम के तरीके में कहीं चराग बहुत हैं कहीं चराग नहीं और ऐसा क्यों है एक गताव देखें कि इसी लिए तो कोई शफस अपने बस में नहीं इसी लिए तो कोई शख्स अपने बस में नही हमें वो चाहिए जो अपनी दस्तरस में नही इसी लिए तो कोई शख्स अपने बस में नही हमें वो चाहिए जो अपनी दस्तरस में नही और ये बात कौन बताए हरीस लोगों को खनातों सा मज़ा लज़त हवस में नहीं कि इसी लिए तो कोई शख्स अपने बस में नहीं हमें वो चाहिए जो अपनी दस्तरस में नहीं और ये बात कौन बताए हरीस लोगों को कनातों सा मज़ा लज़त हवस में नहीं और किसी को उल्टी और किसी को सीधी लगती है किसी को उल्टी और किसी को सीधी लगती है हम जैसे हैं दुनिया हमको बैसे लगती है किसी को उलती और किसी को सीधी लगती है हम जैसे हैं दुनिया हमको वैसी लगती है और बुरा जमाना आया है सब कहते हैं लेकिन सब को अपनी अपनी फित्रत अच्छी लगती है किसी को उलती और किसी को सीधी लगती है हम जैसे हैं दुनिया हमको वैसी लगती है और बुरा समाना आया है सब कहते हैं लेकिन और सब को अपनी अपनी फित्रत अच्छी लगती है अब पतात का सिलस्ला खत्र करता हूँ और एक आलात हाज़रा से जुड़ी हुए गज़ल समात फर्माएं कि मैं जिस जगह में रहूँगा वही पे आएगा मैं जिस जगह में रहूँगा वही पे आएगा मेरा सितारा किसी दिन जमी पे आएगा मैं जिस जगह में रहूँगा वही पे आएगा और मेरा सितारा किसी दिन समीं पे आएगा और शेर देखें कि लकीर खेच के पैठी है तशनगी मेरी बस एक जिद है बस एक जिद है कि दरिया दिरी पे आएगा कि लकीर खेंच के बैठी है तश्टगी मेरी बस एक जीद है कि दर्या यहीं पे आएगा और शेफ देखें और महसूस करें कि सियास साए बढ़े आते हैं हमारी तरफ कि सियास साए बढ़े आते हैं हमारी तरफ कब एक बार हमें दूर भी पे आएगा सियास साए बढ़े आते हैं हमारी तरफ कब एक बार हमें दूर भी पे आएगा और अब इस अदासे हवाएं देरे बुझाएंगी अब इस अदा से हुआए दिये मुझाएंगी कि इत्थाम भी घर के मकी पे आएगा अब इस अदा से हुआए दिये मुझाएंगी कि इत्थाम भी खाला नशी पे आएगा और ये शिर देखें खास तोर पर पूरी दुनिया का नक्षा देख ले कि कमाने वक्त ने हमको हदख बनाया है कि कमाने वक्त ने हमको हदख बनाया है कहीं से तीर चलेगा हमें पर आएगा कि कमाने वक्त ने हमको हदख बनाया है कहीं से तीर चलेगा हमीं पर आएगा और देखे एक मजाक्रे की फिर बात हो रही है तो इसके हमाले से ये शेह सुन लें कि खुलूसे दिल से हुए गग मजाक्रे आनन कि खुलूसे दिल से हुए कम मजाक्रे आनन हरे एक फैसला आखिर नहीं पर आएगा हरे एक फैसला आखिर नहीं पर आएगा और लकीर खैच के बैठी है तश्ड़गी मेरी बस एक जिद है के दरिया यहीं पर आएगा के हाथ पकड़ ले अपी तेरा हो सकता हूँ मैं के हाथ पकड़ ले अपी तेरा हो सकता हूँ मैं फीर बहुत है इस मेले में खो सकता हूँ मैं के हाथ पकड़ ले अपी तेरा हो सकता हूँ मैं फीर बहुत है इस मेले में खो सकता हूँ मैं और शेर देखे के पीछे छूटे साथी मुझको याद आ जाते हैं के पीछे छूटे साथी मुझको याद आ जाते हैं वरना दौड में सबसे आगे हो सकता हूँ मैं के पीछे छूटे साथी मुझको याद आ जाते हैं वरना दौड में सबसे आगे हो सकता हूँ मैं और कब समझेंगे जिनकी खातिर जान लुटाता हूँ कब समझेंगे जिनकी खातिर जान लुटाता हूँ अपने दिल में नफरत भी तो बो सकता हूँ मैं कि कब समझेंगे जिनकी खातिर जान लुटाता हूँ अपने दिल में नफरत भी तो बो सकता हूँ मैं और ये शेर देखे के एक छोटा सा बच्चा मुझ में अब तक जिन्दा है के एक छोटा सा बच्चा मुझ में अब तक जिन्दा है छोटी छोटी बात पे अब भी रो सकता हूँ मैं एक छोटा सा बच्चा मुझ में अब तक जिन्दा है चोटी चोटी बात पे अब भी रो सकता हूँ मैं और सोच समझकर तू फानों से उल्जा हूँ बरना के सोच समझकर तू फानों से उल्जा हूँ बरना बहती गंगा में हाथों को धो सकता हूँ मैं सोच समझकर तू फानों से उल्जा हूँ बरना बैती गंगा में हाथों को ठो सकता हूँ मैं और हाथ पकड़ ले अब भी तेरा भो सकता हूँ मैं भीड बहुत है इस मेले में ठो सकता हूँ चाहता है जो आसमाए मुझे चाहता है जो आसमाए मुझे खोने दिल गो नी चोड़ सकता है जगते करिया के एक हैं हम फिर हमें कौन तोड़ सकता है बादा पोश बलिया बड़ी नायता है बहुत नावादा चाहता है जो आसमाए मुझे खोने दिल गो नी चोड़ सकता है जगते करिया के एक हम फिर हमें कौन तोड़ सकता है फिर हमें कौन तोड़ सकता है फिर हमें कौन तोड़ सकता है मेरा तालुक उत्तरपरदेश से है दिली में रहता हूँ शायर की नजर तो सब पर जाती है अला करें सही बात सच बोलने की इनमत कर सको समातरमा यूपी की नई हुकूमत बनी है बैश करता हूँ अपने वायदे गपनु साथ बीवी को छोड़ो बीवी के हाँ बदा ना करो तो हुजरियादम बन जाओ और घर को छोड़ो शादी ना करो तो सीएंब बन जाओ नमाग है मावल मनाइदी कि मैं पेश करता हूँ जाने कितने ही घर जलाए है मुलेह भर मैं तारी अक दिखा रहा हूँ फिरका परस्तो जाने कितने ही घर जलाए है सफे तारीख के मिताए है जाने कितने ही घर जलाए हैं सफे तारीख के मिटाए हैं जुटे लोगों के साजिशों के तुफे हैं लोग हारे नहीं हराए गए जाने कितने ही घर जलाए गएं सफे तारीख के मिटाए गएं जोटे लोगों के साज़िशों के तुफे लोग हारे नहीं हराए के लेकिन अजरात उसके बाद मायूसी कुफरे में पेश करता हूँ ऐसे इनसां से क्या गरज मुझे को जो मेरा जखम भर नहीं सकता जो मेरा जखम भर नहीं सकता वो कहे मुझे अगर हम को खत्म कोई भी कर नहीं सकता अगर आपको उच्छी बात लगे तो मैं आपकी भी दुआएं चाहता हूँ अगले लगा बोड़ा हूँ बहुत शुक्रिया ऐसे इंसा से क्या गरज मुझे को जो मेरा जखम भर नहीं सकता हो गए उत्ति अगर खम को खत्म को ये भी कर नहीं सकता मैं जैसा भी हूँ आपका छुटा भाई हूँ लेकिन अग्षा मुझे कहने की इजाज़त दीजे कि अल्ला के वास्ते अपने चुटे भाई की ये बात अपने साथ ले जाएं जो लोग एक मस्जित में नमास नहीं पड़तें को इलक्शन पे या कौम के लिए मुझे कैसे हो सकता है मुलाइदा पर्माएं बहुत पुराने चार मिस नहीं लेकि इस वक्ड़ने की इजाज़त था तो मुलाइदा पर्माएं समाथ पर्माएं जिसके सदके में ये हयात मिली सुनें द्रास साथ दीजेगा सच का उसके हम सच्चे उमती बन जाएं जिसके सदके में ये हयात मिली उसके हम सच्चे उमती बन जाएं देवबंदी बरेलवी से कबल काश हम सब मुहम्मधी बन जाएं जिसके सदके में ये हयात मिली उसके हम सच्चे उमती बन जाएं देवबंदी बरेलवी से कबल काश हम सब मुहम्मधी बन जाएं आमीन बड़ी नाएट आएट दोस्तों मैं बड़ी नाएट सलाम पेश करता हूँ आपकी उर्दू नावाजी को और दीन से मौहम्मध को सलाम पेश करता हूँ इसलिए के हम दुनीय में फसाद वर्पा करने के लिए नहीं बेजे गए दुन्या में हमोगत और पैदाम रसूर को आंब करने के लिए आपने रसूर का दामा जोट बोको तुरी दुनीयमें सली ले रहते हैं सोच ना पड़े हैं चार विश्रे पेश करता हूँ, मरकस में जो लोग मौजूद हैं, उनकी तारिख आपको दिखा रहा हूँ, समात रुमाएं। हर तरफ मौन बनके बैठे हैं, सोचिये कौन बनके बैठे हैं। हर तरफ मौन बनके बैठे हैं, सोचिये कौन बनके बैठे हैं, जंग आजादी में कहीं जो न थे, आज फिर मौन बनके बैठे हैं। हर तरफ मौन बनके बैठे हैं, सोचिये कौन बनके बैठे हैं, जंग आजादी में कहीं जो न थे, आज फिर मौन बनके बैठे हैं। हर तरफ मौन बनके बैठे हैं, सोचिये कौन बनके बैठे हैं। माई उसी कुफर हैं। पेश करता हूँ, तखाद अन नौजवानों से हैं, जो हमारा मुस्तफिल हैं, उन खुदुर्गों से हैं, जिनकी दुआइं लेकर हमें आगे बढ़ता हैं। आमीर मुलाइदा फर्माएं। उस इंकलाब की शुरुआदी इंशालला मरकस के इंकलाब की शुरुआदी जफुर्जा बेहार से होगी इंशालला फिर लिखी जाएगी नई तारीख, फिर नया इंकलाब आएगा। वो जो बातिल परस्त हैं उन पर आसमां से अजाब आएगा। फिर लिकी जाएगी नई तारीख, फिर नया इंकलाब आएगा। वो जो बातिल परस्त हैं उन पर आसमां से अजाब आएगा। वो जुक्रिया हमारे वज़िर अद्ब बहुत ही महुबत करते हैं से और खासकर मुसल्मानों के सवातीन से बहुत महँबत करते हैं हुए मैं उनकी महुपत की नजर करना हूँ ये चार मिस्ते अगर सलिय कैसे कह पाया हूँ तो जितने लोग है सब की दूआ चाहता है हर तरफ रोशनी सी लगती है ये तो उनकी गली सी लगती है हर तरफ रोशनी सी लगती है ये तो उनकी गली सी लगती है अपने घर का भी कुछ खयाल करें जिनको हम में कमी सी लगती है हर तरफ रोशनी सी लगती है ये तो उनकी गली सी लगती है अपने घर का भी कुछ खयाल करें जिनको हम में कमी सी लगती है जिनको हम में कमी सी लगती है मैं तोड़ा सा ओंवर किया थर मैंने वह आपके खित्मत में पेश किया बहुत नवादाब ने में रपरोट बना दिया मैं गजल के चंशिर उपरोट हूँ अब ये खुंदू डारेक्टरेट के जिब्दारान तमाम लोगें और वफुर साब यहां मौजूद हैं बाके भाई हैं एक शाद अल्ला साब हैं इनोंने आते हैं मुझे काता कि मुझे उस घजल के चंशिर जरूर पढ़ दें जो 20 साथ से पूरी दुनिया सुझती है अल्ला मेरे रिस्थ की वर्कत न चली जाए तो दो उससे घर में तो मेमान आई हैं लेकि मुझे इजास्त दें कि मैं दूसरी वजल के तीन चाशियर पढ़ता हूं उसके बादा मुलाइदा बर्माएं मैं आदा प्रेश करता हूं सर की खीमत पे हर इक बार का आजाता है जरा सो माइक और अच्छा करती है सर की खीमत पे हर एक बार का आजाता है हर एक बार का आजाता है सच होई है जो सरेदार का आजाता है सच होई है जो सरेदार का आजाता है पिर एक आईना दिखाता हूं आपको आपको खादिम होने के नाते ये अलग बात मेरा हक नहीं मिलता मुझे को ये अलग बात मेरा हक नहीं मिलता मुझे को वेसे घर का मुझे हकदार का आजाता है सच वोई है जो सरेदार का आजाता है अलग जनके आजादी में हमारे साथ हजार से ज़्यादा उल्मा एकराम ने शहादते दी मेरे नौजमान दोस्तों मेरे मुझे को दिल्ली से लावर तक कोई पेड़ ऐसा नहीं बचा था जिसमर हमारे उल्मा की लाशे न लगकी भी और आप देखें क्या नतीजा दिया जा रहा है इस मुल्क में हमारे उल्मा को अगर सच बोलू तो मैं तमाम लोग की दुआएं चाहता हूँ को मैं और सच बोल सकता हूँ सच वो ही है जो सरेदार कहा जाता है जिनके दम से मिली आजाद हवाएं हमको जिनके दम से मिली आजाद हवाएं हमको ऐसे लोगों को भी गद्दार कहा जाता हूँ जिनके दम से मिली आजाद हवाएं हमको ऐसे लोगों को भी गद्दार कहा जाता है इस गद्दार को मुक्ता पेश करता हूँ उम्र भर काफले लूटे हैं जिनोंने माजिद पैचान ये लोगों उम्र भर काफले लूटे हैं जिनोंने माजिद अब उने काफला सालार कहा जाता है अब उने काफला सालार कहा जाता है सच वही है जो सरेदार कहा जाता है बताईए आप को ए गद्दार कैसी लगी जिससे मैं आपको जाता है बड़ीन आयत सलाम करता हूँ मैं अपने तमाहों करता हूँ वो एक तालिवे को उनोंने नवादा बड़ों को तो सब नवासते हैं अपुर्साद चोटे को जो नवादे वो छोटे के लिवादाओता है बड़ा आक शपसका चोटा हूँ अफ़ल के कोछ शेख बेश करता हूँ उससे इसी طरा सुटिए जैसे आप भीस साल से सुना है सामाने टिजारत मेरा इमान नही है सामानित तिजारत मेरा इमान नहीं है हर दर्पे जुके सर्ये में दी शान नहीं है हर दर्पे जुके सर्ये में दी शान नहीं है बड़ी नायता है मेरी बेहने, मेरी माई, मेरी बेटिया में यहां बेटी है अगर एक बच्चा ताली प्याफ्ता हो जाये तो एक खांदान पर वरिश पाता है लेकिन अगर हमारी बेटी ताली प्याफ्ता हो जाए तो पूरा एक माशरा पर वरिश पाता है मैं इस हुआले से अपनी माओं की बेहनों की बेटियों की नजर करता हूँ ये शेर समाथ फर्माए आला ताला ने गफूर साथ हमें वो नेमा दता की है अगर बेटी है तो बाप के लिए जन्नक का दर्वादा की अगर बीबी है तो शोहर के लिए निस्खीमान और अगर मा है तो इसके ख़़फ़ों के लीचे चाड़ा है ये अल्ला कर देए हुआ है मेरा कफातों की शेर में उन्ही से है अल्ला करे तो शेर याद रखे तो मेरी आफरा समर जाए हर लवजी को सीने में बसा लो तो बने बात हर लखे को सीने में बसा लो तो बने बात ताखो में सजाने को ये पुरौान नहीं है हर दर पे जुके सरी ये मेरी शान नहीं है हज़राद आपका शहर आपका शायर आपका शहर आपका शहर आपकी नज़ए मीर ने हजारों शहर कहें उनके बहातर नश्टर मशूर है मैं तो मीर की खाक बावी नहीं मेरा एक शहर लादे मशूर कर दिया पूरी दुनिया में मैं गया हूं लेकि जहां मैं नहीं गया, मेरा ये शेर बोचा, मेरा कुछ नहीं है, आपके दुआउं की अता है, इसलिए कि अल्ला जब उन कह देते हैं तो हो जाता है, उसका इसान है, अल्ला मेरे रिस्ट की बरकत ना चली जाए, दो रोज से घर में कोई महमा नहीं है, तो रोज से घर में कोई महमा नहीं है, हर दर पे जुके सरी में दी शान नहीं है, मेरे करफ फरमा, मेरे बुज़ूर, मेरे नौजमान दोसको, इस घजल को भी मुक्तसर करना हूँ, आखर शेर आपके नजर करके वाबस करना हूँ, माई उसी कुफ्रे, मुलयाधा फरमाई, हर दर पे जुके सरी में दी शान नहीं है, हमने तो बनाएं समंदर में भी रस्ते, हमने तो बनाएं समंदर में भी रस्ते, यूं हमको मिटाना कोई आसान नहीं है आखरी शान नहीं है आखरी शेर वतन से मुझबत हमारा एमान है जो लोग कहते हैं कि हमें वो सब कुछ बोलना है जो वो चाहते हैं उन्हें मैं ये बता दूँ वो तो दिन में एक दो बार पंदे मातरां बोलते हो गए हम दिन में फजिर से इशा तक कम से कम तेड़ सो मरतबा इस जमीन की अजमत को सलाम करते हैं जमीन पर अल्ला के लिए सच्चावाँ लेकिन मसला ये है वो लोग पढ़ते नहीं पढ़ें तो हमारी तारिय इसमाल होगा मेरे दोस्तों बतन से महबत मात का दर्जा रखता है लेकिन शरीयत में कुछ वदूद कायन करती है बस इस जुबले के बाद मैं अपनी जगल हूँगा मुलाईदा फर्माई मुलाईदा फर्माई ले जाईगा आपने भाई कैसे मैं तेरी मुहबत में गिरिफदार हूँ लेकिन तुझको मैं खोदा समझू ये इमकान नहीं है मैं तेरी मुहबत में गिरिफदार हूँ लेकिन तुझको मैं खोदा समझू ये इमकान नहीं है सामाने तिजारत मेरा इमान नहीं है तुझको मैं तुझको झाई वर्टू नहीं है वर्टू बॉर्टू लेकि आपने जम्हूरियत क्या चीज़ होगी कि आपने जब मुर्यत के मुझाहिरा किया तो इसको अच्छे से मुझाहिरे को मुझा पर बदल दीजी तो मैं गजल के और तुछ है गीत तो मैंने जब कहा था तुझे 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 चुरा लूँगा जब कर दो नौज़मान दो बढ़े रहे जी आजा विद्ध में बहुत खुक्रें है मुझे इजास्तत दिजे कि मैं गजल के तीचे खो पिजास्टत दीजे मुझे आप सबंगी तुझे है यह गजल भी आप सब खाए टाबाना اللہ تعالیٰ कब मेरी जबान से ऐसा एकार शेयर निकल बादे जो आखरत मेरे कामा है और आख सब मेरे कवाव बनी आखरत में जब हम दुवारा उखाए जाए जाएंगे तो हम से सवालाग किये जाएंगे कांग से सवालोगत क्या सुना आख से सवालोगत क्या देखा जबान से सवालोगत क्या कहा शायर माचीद से सवालोगत कि मैं तुझे लोगों को अपना पैगाम देने के लिए दुनिया में बेज़ा था तुमने लोगों को गुमरा किया कि मेरा पैगाम तो आख तो मेरा गव दोनों तरफ मुख्बते हों जजबे हों तब बात कामाती है नहीं तो नफरतों से बात आगे नहीं बढ़ती है मायू सी कुछ रहे मैं मतला पढ़ता हूं इसी हवाले से जो एक नया फैसला नहीं आया अबर एक राय आए है लाक खौफ तारी हो जलजलों के आने का पता ही अजिरात अगर मैसेच बोलो दो लाके खौफ तारिए हो जलसलों के आने का सेख सिला नचोड़ेंगे हम भी घर बनाने का सेख सिला नचोड़ेंगे हम भी घर बनाने का लाक खौफ तारी हो जलजलों के आने का आदा तारीख इसलाम पे परफ पलड़ता है आपका छुटा बाई जोदा सो साला तारी है आज के एद पे आज के मसाइद के आवाजे जबीश करता है नौजवानों कामियां करती हैं फैसिलों की मस्बूती कामियाब करती हैं फैसिलों की मस्बूती दिल में होसला रखिये कश्टियां जलाने साँ बड़ी ना तारीख बिजियाओ कामियाब करती हैं फैसिलों की मस्बूती दिल में होसला रखिये कश्टियां जलाने का दोस्तो एले इसे तकातुब है निग्यां का बहुत बड़ा आदियू है यहूदी है, मुसल्मान नहीं है उसने किताब लिकी सो वड़े इनसान माईकल कार्टिस का नाम है उसने सो वड़े इंसानों में दुनिया के आप सो वड़े इंसानों में सबसे पहला ना आप आले सलाथ वारे रहे लिखने वाला मसल्मान नहीं लिखने वाला यहुटी सबूत पेश करता है आपका छोड़े भाई सिलसिला ना छोड़ेंगे हम भी घर बनाने का पड़ी मौपत जिसके पैजे से सारी काइनात रोशन है काम कर रहा है वो बकरियां चराने बहुत अच्छा शेयर साथ पुछ से जदा नवार रहा है यह बहुत अच्छा शेयर साथ जिसके पैजे से सारी काइनात रोशन है काम कर रहा है वो बकरियां चराने का सिलसिला न छोड़ेंगे हम भी धर बनाने का इस गजल को भी मुखता सर्कता हूँ आख रिशेयर पेश करता हूँ मर के भी नहीं मरते हम जगां बदलते हैं मर के भी नहीं मरते हम जगां बदलते हैं मर के भी नहीं मरते हम जगां बदलते हैं खाब देखते रहना तुम हमें मिटाने मर के भी नहीं मरते हम जगां बदलते हैं हम जगां बदलते हैं खाब देखते रहना तुम हमें मिटाने का सिसिला ना छोड़ेंगे हम भी घर बदाने का बौद हो चुकिया चरह का जगां बदलते हैं जो में अज्मों यदी पे करा दो कर दो कर दो